e rickshaw battery में पानी कब और कैसे डालें? मान के चलिए आज e rickshaw लेकर आए हैं तो कितने महीने बाद पानी डालें। दोस्तों वीडियो काफ़ी अच्छा है, इसलिए मैं कहता हूँ वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए ताकि आपको सारे चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाए। मान के चलिए आज आपने पानी डाला है तो एक से डेढ़ महीने बाद फिर से चेक कीजिए। अगर लगता है आपको पानी कम हुआ है तो उसमें फिर से पानी डालिए जितना आप डाले थे। और दोस्तों तुरंत e rickshaw में पानी डालने के बाद उसमें होता क्या है कि ग्रेविटी गिर जाता है, तो उसको बनने में टाइम लगता है थोड़ा, तो एक से दो दिन हो सकता है आपका e rickshaw पहले जैसा माइलेज न दे, तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब ग्रेविटी पूरा बन जाएगा तो आपका e rickshaw जैसे पहले काम करता था, जैसे पहले चलता था, जितना किलोमीटर उतना ही किलोमीटर फिर से चलेगा। एक से डेढ़ महीने पर चेक करते रहिए, पानी कम लगे तो डालते रहिए, यही है सही तरीका पानी डालने का। और दोस्तों एक बात और, मान के चलिए आप काफ़ी ज़्यादा पानी डाल देते हैं, पूरा फुल कर देते हैं पानी, तो ऐसे में क्या होता है कि आपका e rickshaw का जो बैटरी है वो पूरा फुल चार्ज होने के बाद उसमें से पानी लीक होने लगता है, चाहे आप कितना भी अच्छा से उसका ढक्कन बंद हो क्यों नहीं, लेकिन लीक होने लगता है और वो पानी कहीं ना कहीं आपके चेचिस पे गिरता है और चेचिस पे गिरने के कारण काफ़ी ज़्यादा आपका चेचिस ख़राब होने लगता है, गलने लगता है, जिस वजह से आपके e rickshaw का लाइफ काफ़ी काफ़ी कम हो जाता है। इसलिए मैं कहता हूँ एक इंची हमेशा डाउन पानी रखिएगा ताकि आपके e rickshaw के जो चेचिस है वो ख़राब होने से बच जाए। बात कर लेते हैं e rickshaw के बैटरी के रख रखाव कैसे करें। दोस्तों काफ़ी ज़्यादा महंगा बैटरी है, इसलिए इसका रख रखाव भी काफ़ी अच्छे से होना चाहिए। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले ध्यान देने वाली बात है कि इसमें कार्बन नहीं लगने देना है। यदि कार्बन लगता है तो काफ़ी ज़्यादा e rickshaw के जो माइलेज होता है उस पर फ़र्क पड़ता है और बैटरी भी ख़राब होने के चांस रहता है। और पानी कम नहीं रखना है, पानी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से रखना है और समय समय पर रखते रह, रहना है। जैसे मैं जैसे कि मैंने आगे वीडियो में बताया हूँ उसी हिसाब से पानी रखना है। एक से दो महीने या डेढ़ महीने पे चेक करते रहना है। आपको लगे पानी कम है तो डालते रहिएगा। ये बात मैं दो बार बोल बोल दिया हूँ जिससे आपको याद आ जाए। तो दोस्तों बैटरी का काफ़ी ज़्यादा आप अच्छे से ख्याल रखते हैं, रख रखाव करते हैं, उसको साफ़ सफाई करते हैं, उसमें किसी भी तरह का पदार्थ न लगा हो, तो ऐसे में क्या होगा कि आपका बैटरी काफ़ी लंबे समय तक चलेगा और कहीं ना कहीं एक साल का गारंटी होगा, लेकिन डेढ़ साल ऐसा कुछ करके चलेगा तो काफ़ी आपको पैसा बच जाएगा दोस्त। हर साल में बैटरी आपको लगवाना नहीं पड़ेगा। अगर आप साफ सब साफ सफाई करते हैं तो काफ़ी लंबे समय तक चलेगा और काफ़ी अच्छा आपका बैटरी रहेगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सपोर्ट कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।